एक बार एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे, बच्चों को कुछ नया सिखाने के लिए टीचर ने जेब से सो का नोट निकाला, बच्चों की तरफ वह नोट दिखा कर कहा, क्या आप लोग बता सकते हैं कि यह कितने रुपे का नोट है, सभी बच्चों ने कहा सो रुपे का टीचर, टीचर ने कहा इस नोट को कौन-कौन लेना चाहता है, सभी बच्चों ने हाथ खड़ा कर दिया, अब उस टीचर ने उस नोट को मुठी में बंद करके बूरी तरह से मसला, जिससे वह नोट बूरी तरह से कुचल सा गया, अब टीचर ने फिर से बच्चों को पर फैंका और अपने जूतों से बूरी तरह से कुछला फिर टीचर ने नोट उठा कर फिर से बच्चों को दिखाया और पूछा कि अब इसे कौन लेना चाहेगा सभी बच्चों ने फिर से हाथ उठा दिये अब टीचर ने कहा कि बच्चों आज मैंने तुमको एक बहुत ब संदा हो गया लेकिन फिर भी इसकी कीमत 100 रुपे ही रही ठीक वैसा ही इन्सान की जो कीमत है और इन्सान की काबिलत है वो हमेशा वही रहती है आपके उपर चाहे कितनी भी मुश्क्रय आजये जाहे Ñ जितनी मुशीवतों की धूल आपके उपर गिरे लेकिन आपको अपक कीमत नहीं गवानी है आप कल भी बहतर थे और आज भी बहतर है